अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको Gawar Ki Phali एकदम ज़बरदस्त, इतनी टेस्टी फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा, या हम आपको क्या बताएं, इसका टेस्ट इतना लाजवाब होता है। एक बार हमारे बोलने पे ट्राई ज़रूर कीजिए हमारे तरीके से। तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, गैस के ऊपर रख दिया हमने पतीला। पतीला हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। फली हमने धो कर ले ली है। हमारी 250 ग्राम गवार फली है। इसको हमने बहुत अच्छे से साफ़ करके रखा हुआ है, धोकर इसका पूरा पानी निकल चुका है, अच्छे से ड्राई हो चुकी है। और हमें बहुत अच्छे से इसको ड्राई करना है पतीले में डालकर। ये देख लीजिए, जो भी इसका पानी है सभी ड्राई करना है एकदम अच्छे से। तो पानी जब ड्राई हो जाएगा, जब हमको इसके अंदर ऑयल ऐड करना है फ्रेंड्स। तो ये देख लीजिए, आधा चम्मच हमने इसके अंदर ऑयल डाला है और इसको हम ऑयल डाल के फ्राई कर लेंगे। तो ये देख लीजिए कितनी ग्रीन ग्रीन दिखने लगी है, माशाअल्लाह, आप देख सकते हो। तो इस तरह से आप इसको फ्राई कीजिए तो ये बहुत जल्दी से टेंडर हो जाती है, फटाफट बनकर तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पर एक प्याज ली है, गवार फली हमने निकाल दी है और यहाँ पर हमने 1 से 1.5 चम्मच ऑयल डाला है। प्याज अच्छे से फ्राई होने देंगे। और हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट है ये, आप देख सकते हो। 1 मिनट हमने प्याज को फ्राई कर लिया। उसके बाद हमने इसके अंदर हरी मिर्च ऐड की है। हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट हमने साथ में पीस लिया था, 2 चम्मच ऐड किया, भर भर कर नहीं किया है, थोड़ा कम ही किया है। तो मिर्च आप आपके हिसाब से लीजिए। कुछ ही सेकंड के लिए हमने फ्राई कर लिया हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। हमने यहाँ पर 2 टमाटर लिए हैं, इसको रफली कट किया है, ये ऐड कर दिया। इसको भी हम अच्छे से टमाटर को सॉफ्ट होने देंगे। इस तरह से दबा दबा कर इसको अच्छे से सॉफ्ट कर लीजिए। गैस को हमने मीडियम फ्लेम पर रखा है। तो प्याज को ज़्यादा नहीं करना फ्रेंड्स, आपको अगर ज़्यादा भी प्याज को फ्राई करना है, आपके यहाँ पर ज़्यादा पसंद की जाती है ज़्यादा फ्राई, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन हमको इसके अंदर इस तरह से अच्छी लगती है। तो आप इसे ट्राई करके देख लीजिए। नमक डाल दिया हमने टेस्ट के हिसाब से और टमाटर सॉफ्ट होने देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, मतलब चाय का जो चम्मच होता है ना छोटा वाला, वो आधा ही चम्मच हमने ऐड किया है। तो नमक हल्दी बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अभी हम Gawar Ki Phali ऐड करेंगे जो हमने फ्राई करके रखी थी, वो ऐड करेंगे। 2 मिनट इसको भी फ्राई कर लेंगे अच्छे से, अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रहने देंगे। तो ये देख लीजिए बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाती है गवार फली। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा आपकी फैमिली को पसंद आने वाली है इंशाअल्लाह। कितना इजी है इसको बनाना। और ये देख लीजिए मूंगफली का पाउडर हमने इसके अंदर ऐड किया है। मूंगफली को हमने भून लिया था, दरदरा सा इसका पाउडर तैयार किया है। और पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है फ्रेंड्स, बिना पानी का इसका पाउडर तैयार करना है, एकदम फाइन भी नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा रहने दीजिए आप। तो ये देख लीजिए अब हम इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हैं। जब हम इसका पाउडर तैयार करेंगे तब हमें पानी नहीं ऐड करना है। मिक्सी जार में जो भी लगा होगा वो निकल जाएगा। थोड़ा सा पानी हमने 1 कप डाल दिया था इसके अंदर और जो भी था उसके अंदर लगा हुआ वो हमने निकाल दिया है। तो ये देख लीजिए अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और कितने अच्छे से पक रहा है। अभी हम इसको ढक कर पकने देंगे।
तीन से चार मिनट। तो ये देख लीजिए, तीन से चार मिनट में सभी पानी ड्राई हो चुका है और बहुत ज़बरदस्त हमारी गवार फली बनकर तैयार हो चुकी है। एकदम अच्छे से टेंडर भी हो चुकी है। आप देख सकते हो, आपको देखकर ही अंदाज़ा आ रहा होगा फ्रेंड्स कितनी मज़ेदार लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी हो। ढाई सौ ग्राम गवार फली के लिए सौ ग्राम मूंगफली लीजिए और जब फ्राई करें गवार फली तो दो मिनट फ्राई कीजिए। और आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए चपाती के साथ, जवारी की रोटी, बाजरे की रोटी, चावल की रोटी, किसी के भी साथ में आप इसको सर्व कर सकते हो, बहुत मज़ेदार लगती है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताना कि आपकी गवार फली किस तरह से बनी थी। फ्रेंड्स, आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार होता है। तो चलिए मिलते हैं बहुत ज़बरदस्त रेसिपी के साथ बहुत जल्द इंशाअल्लाह। तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने के लिए जज़ाकल्लाह, thank you, अल्लाह हाफिज़।